ये है Nisuko की note counting machine जिसका मॉडल है K S two eight zero zero dash four. ये मशीन केवल साढ़े दस हजार रुपए की आती है और इतने कम प्राइस के अंदर इसमें बहुत सारे फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं। इसके अंदर ड्यूअल डिस्प्ले देखने को मिलती है, एक फ्रंट में और एक साइड में। इसकी ये जो आगे वाली डिस्प्ले है इसके एंगल को भी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट किया जा सकता है। इसके ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए इसके अंदर कीपैड्स दिए हुए हैं जो कि फ्रंट में और साइड में दोनों ही तरफ हैं। इस मशीन के अंदर एक ही हैंडल दिया हुआ है जो कि इस मशीन को सुपर पोर्टेबल बनाता है और ये एक जगह से दूसरी जगह कैरी करने के काम आता है और ये मशीन काफी लाइट वेट भी है। इस हैंडल के ऊपर एक होपर मिलता है जो कि इसकी इनपुट ट्रे है जहां पे नोट्स रखे जाएंगे काउंटिंग के लिए और आगे की तरफ इसकी आउटपुट ट्रे है जहां पे नोट्स आके कलेक्ट होंगे। इसकी बैक साइड में एक पावर पोर्ट दिया हुआ है, उसके ऊपर इसका ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है और साइड में एक पोर्ट दिया हुआ है जिसका यूज करके इसके अंदर एक्सटर्नल डिस्प्ले ऐड करी जा सकती है और इसके सॉफ्टवेयर को भी अपडेट इसी पोर्ट के थ्रू करा जा सकता है। और ये है इसकी रिटेल पैकिंग जो कि कॉरुगेटेड पैकिंग है। इस बॉक्स के अंदर एक एक पावर कॉर्ड मिलती है इस मशीन को पावर देने के लिए, एक एक्सटर्नल डिस्प्ले मिलती है जो कि ऑप्शनल है, अगर इसकी रिक्वायरमेंट है तो आप इसको यूज कर सकते हैं। एक एक डस्ट कवर मिलता है जो कि काफी ज्यादा सॉफ्ट और प्लास्टिक मटेरियल का बना हुआ है। एक एक यूजर मैनुअल मिलती है और इसी के साथ साथ कुछ एसेसरीज मिलती हैं। और एक मिलता है इसका मेन यूनिट जो कि है Nisuko K S two eight zero zero dash four note counting machine. इस मशीन के अंदर heavy duty best quality motor लगी हुई है जो कि काफी लंबे टाइम तक यूज करने के बाद भी गर्म नहीं होती और बहुत एक्यूरेटली नोट्स को काउंट करती रहती है। ये एक ऑटोमेटिक मशीन है जो कि यूजर फ्रेंडली होने के साथ साथ एक्यूरेट भी है। इस मशीन के अंदर नोट काउंट करने के लिए डेक को यहाँ इनपुट ट्रे में डालना है और डालते ही काउंटिंग ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी। और कुछ ही सेकंड्स के अंदर ही एक पूरा डेक काउंट करके मशीन बता देती है कि ये 100 नोट्स हैं। इस मशीन के अंदर बेस्ट क्वालिटी सेंसर्स लगे हुए हैं जो कि नोट काउंटिंग के साथ साथ ही फेक नोट्स को बहुत एक्यूरेटली डिटेक्ट कर लेते हैं। इस मशीन के फेक नोट डिटेक्शन फीचर को चेक करने के लिए मैं इस डेक के अंदर एक एक ब्लैंक पेपर की कटिंग डाल देता हूं जो कि एक फेक नोट का काम करती है और इसके बाद इसको मैं इस मशीन के अंदर काउंटिंग के लिए डाल देता हूं। और जैसे ये ब्लैंक पेपर का पीस यानी कि एक फेक नोट आया, मशीन रुक गई और मशीन जब रुकी तो इसने एरर दिखा दिया और साथ साथ जो ये काउंटिंग है ये यहाँ दिखा दिया 31 नोट्स। और इसके आगे फर्दर काउंटिंग करने के लिए इस बटन को प्रेस करना पड़ेगा और काउंटिंग आगे स्टार्ट हो जाएगी। तो ये जो फेक नोट इसने डिटेक्ट करा था और इसको हमने जो साइड निकाला तो ये फेक नोट काउंटिंग के अंदर नहीं आया, जो जेन्युइन नोट्स है वो ही काउंट करके इस मशीन ने यह शो करा है। मगर एक चीज का ध्यान रखना है, ये फेक नोट्स तभी डिटेक्ट करेगी जब इस मशीन के सभी सेंसर्स ऑन होंगे। इन बटन का यूज करके सेंसर्स ऑन और ऑफ किए जा सकते हैं। और अगर मैं ये सारे सेंसर्स ऑफ कर देता हूं और इन ऑफ सेंसर्स के साथ जब मैं इसको काउंट करूंगा तो देखते हैं मशीन क्या करती है।
तो ये सभी सेंसर्स ऑफ होने के बाद इस मशीन ने सिर्फ इन नोट्स को काउंट करा है, फेक नोट डिटेक्ट नहीं करा। ये जो ब्लैंक नोट इसके अंदर डाला गया था वो ब्लैंक नोट भी मशीन ने काउंटिंग में ले लिया है और टोटल वैल्यू 101 बताई है। तो फेक नोट डिटेक्ट करने के लिए ध्यान रखना है कि सभी सेंसर्स मशीन के ऑन होने चाहिए। सबसे बढ़िया बात इस मशीन की ये है कि इसके सॉफ्टवेयर को अपडेट किया जा सकता है। तो इन केस अगर मार्केट में कल कोई नई डिनोमिनेशन के नोट्स आते हैं तो वो भी इसके अंदर फीड करके काउंट करे जा सकते हैं। इसके अंदर ऐड का फीचर भी है, अगर बहुत सारे नोट्स एक ही साथ काउंट करने हैं तो वो भी इस मशीन का यूज करके काउंट करे जा सकते हैं। ये ऐड फीचर इस ऐड बटन का यूज करके एक्टिवेट हो जाएगा और जैसे ही मैं बटन प्रेस करूंगा यहाँ पे ऐड फीचर एक्टिवेट हो गया है और अब जो भी यहाँ पे लास्ट काउंट होगा उसके आगे ही काउंटिंग कंटिन्यू होती चली जाएगी। अब इस डेक में से कुछ नोट्स निकाल के मैं काउंटिंग के लिए लगा देता हूं और ये टोटल 42 नोट्स हैं और जब इसके आगे मैं बाकी के नोट्स डालूंगा तो ये जो काउंटर है 42 के आगे से ही चलेगा। तो आप देखिए टोटल 79 नोट्स हो गए हैं। तो इस तरीके से ऐड फीचर काम करता है और ये बड़े काम का है। अगर मल्टीपल डेक्स हैं, बहुत सारे नोट्स हैं जो कि एक ही साथ काउंट करने हैं तो ये ऐड फीचर बहुत काम आता है। इस मशीन के अंदर बैच फीचर भी देखने को मिलता है और इसका बेस्ट पार्ट ये है कि हम अपने चॉइस के बैचेस इस मशीन का यूज करके बना सकते हैं। ये बैच फीचर एक्टिवेट करने के लिए इस तरफ ये न्यूमेरिक कीपैड दिया हुआ है। डायरेक्टली यहाँ पे नंबर प्रेस किया जा सकता है कि कितने नंबर्स का बैच हमें चाहिए। तो मेरे को अगर 20 का बैच चाहिए तो मैं सीधा यहाँ से 20 प्रेस करूंगा और ये बैच अपने आप एक्टिवेट हो जाएगा। तो अब ये कंप्लीट डेक मैं इसके अंदर डाल देता हूं और ये 20 नोट्स आते ही मशीन रुक गई है और मैं इसको उठाऊंगा तो ऑटोमेटिकली नेक्स्ट 20 का बैच बन जाएगा। तो इस तरीके से मल्टीपल बैचेस बनाए जा सकते हैं और अभी मैंने 20 का बैच सेलेक्ट किया था तो इसलिए 20 नोट्स आने के बाद मशीन रुक रही है। ये बैच की वैल्यू कुछ भी सेट करी जा सकती है। ये स्पेशली डिजाइन करी गई है इंडियन करेंसीज के अकॉर्डिंग और इसके अंदर डबल नोट डिटेक्शन का फीचर भी देखने को मिलता है। अपने प्राइस रेंज के अंदर ये काफी अच्छी मशीन है और काफी अच्छे फीचर्स के साथ आती है। और अगर आप इसको परचेज करने की सोच रहे हैं तो उसकी डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, जहां पे जाके आप चेक करके इस मशीन को परचेज कर सकते हैं। तो ये थी Nisuko के इस note counting machine की एक वीडियो और मैं ऐसी ही टेक्नोलॉजी और गैजेट से रिलेटेड वीडियो रेगुलर बनाता रहता हूं। अगर आप भी चाहते हैं ऐसी वीडियो रेगुलर देखना तो Youtube के ऊपर GlittersInfotech चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल दबाएं ताकि मेरी बनाई वीडियोस की सभी नोटिफिकेशंस मिले आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो में नई इंफॉर्मेशन या नई गैजेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।